C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् बिल्कुल किसी जूले सी आराम दे जगा थी यहूँ. प्रिष्ट संख्या 76. तोत्व चान अक्सर खाने की छुट्टी के समय या स्कूल के बाद उपर चड़ी मिलती. वहां से वह सामने दूर तक उपर आकाश को या नीचे सडक पर चलते लोगों को देखा करती थी. बच्चे अपने अपने पेड को निजी संपत्ती मानते थे. किसी दूसरे के पेड पर चड़ना हो तो उससे पहले पूरी शिष्टता से माफ कीजिए. क्या मैं अंदर आ जाओं, पूछना पड़ता था. यासु की चान को पूलियो था. इसलिए वह ना तो किसी पेड पर पर यह बात उन्होंने किसी से नहीं कही, क्योंकि अगर बड़े सुनते तो जरूर डांते. घर से निकलते समय तो तो चान ने मा से कहा कि वह यासु की चान के घर डेनेन चोफू जा रही है. चूंकि वह जुट बोल रही थी, इसलिए उसने मा की आँखों में नहीं जांका वह अपनी नजरें जूतों के फीतों पर ही गड़ाई रही. रौकी उसके पीछे पीछे स्टेशन तक आया. जाने से पहले उसे सच बताए बिना तो तो चान से नहीं रहा गया. मैं यासु की चान को अपने पेड़ पर चड़ने देने वाली हूँ. उसने बताया. जब तो तो चान स्कूल पहुँची तो रेल पास उसके गले के आसपास हवा में उड़ रहा था. यासु की चान उसे मैदान में क्यारियों के पास मिला. गर्मी की छुटियों के कारण सूना पड़ा था यासु की चान उससे कुल जमा एक ही वर्ष बढ़ा था पर तो तो चान को वह अपने से बहुत बढ़ा लगता था. जैसे ही यासु की चान ने तोतो चान को देखा वह पैर घसीटता हुआ उसकी और बढ़ा उसके हाथ अपनी चाल को स्थिर करने के लिए दोनों और फैले हुए थे तोतो चान उत्ते जित थी वे दोनों आज कुछ ऐसा करने वाले थे जिसका भेद किसी को भी पता ना था वह उल्लास में ठिट्या कर हसने लगी यासु की चान भी हसने लगा प्रिष्ट संख्या सतहत्तर तोतो चान यासु की चान को अपने पेड की और ले गई और उसके बाद वह तुरंत चौकीदार के चप्पर की और भागी जैसा उसने रात को ही तैकर गिया था वहां से वह एक सीड़ी गसीटती हुई लाई उसे तने के सहारे ऐसे लगाया जिससे वह द्वी शाका तक पहुंच जाए वह कुर्सी से उपर चड़ी और सीड़ी के किनारे को पकड़ लिया तब उसने पुकारा ठीक है अब उपर चड़ने की कोशिश करो यासुकी चान के हाथ पैर इतने कमजोर थे कि वह पहली सीड़ी पर भी बिना सहारे के चड़ नहीं पाया इस पर तोतो चान नीचे उतराई और यासुकी चान को पीछे से धकियाने लगी पर तोतो चान थी छोटी और नाजुक सी इस से अधिक सहायता क्या करती यासुकी चान ने अपना पैर सीड़ी पर से हटा लिया और हताशा से सिर छुका कर खड़ा हो गया तोत्तो चान को पहली बार लगा कि काम उतना आसान नहीं है जितना वस सोचे बैठी थी अब क्या करे वह यासु की चान उसके पेड़ पर चड़े यह उसकी हार्दिक इच्छा थी यासु की चान के मन में भी उच्छा था वह उसके सामने गई उसका लटका चेहरा इतना उदास था कि तोत्तो चान को उसे हसाने के लिए गाल फुला कर तरह तरह के चेहरे बनाने पड़े प्रिष्ट संख्या 78 ठेहरो एक बात सुची है वह फिर चौकीदार के चप्पर की और दोड़ी और हर एक चीज उलट-पुलट कर देखने लगी आखिर उसे एक तिपाई सीड़ी मिली जिसे थामे रहना भी जरूरी नहीं था वह तिपाई सीड़ी को घसीट कर ले आई तो अपनी शक्ति पर हैरान होने लगी तिपाई की ऊपरी सीड़ी द्वीशाखा तक पहुँच रही थी देखो अब डरना मत उसने बड़ी बहन किसी आवाज में कहा यहाद डगमगाएगी नहीं यासुकी चान ने घबराकर तिपाई सीड़ी और पसीने से तर बतर तो तो चान की ओर देखा उसे भी काफी पसीना आ रहा था उसने पेड़ की और देखा और तब निश्चे के साथ पाउं उठा कर पहली सीड़ी पर रखा उन दोनों को यह बिलकुल भी पता न चला कि कितना समय यासुकी चान को उपर तक चड़ने में लगा सूरज का ताप उन पर पढ़ रहा था पर दोनों का ध्यान यासुकी चान के उपर तक पहुँचने में रमा था तोटो चान नीचे से उसका एक एक पैर शीड़ी पर धरने में मदद कर रही थी अपने सिर से वह उसके पिछले हिस्से को भी स्थिर करती रही यासुकी चान पूरी शक्ती के साथ जूच रहा था और आखिर वह उपर पहुँच गया खुरे पर उसे अचानक सारी मेहनत बेकार लगने लगी तोटो चान तो सीड़ी पर से चलांग लगा कर द्वी शाखा पर पहुँच गई पर यासुकी चान को सीड़ी से पेड़ पर लाने की हर कोशिश बेकार रही यासुकी चान सीड़ी था में तोटो चान की और ताकने लगा तोटो चान की रूलाई छूटने को हुई उसने चाहा था कि यासु की चान को अपने पेड़ पर आमंत रित कर तमाम नई नई चीजें दिखाए प्रिष्ट संख्या उन्यासी पर वह रोई नहीं उसे डर था कि उसके रोने पर यासु की चान भी रो पड़ेगा उसने यासु की चान का पोलियों से पिछकी और अकड़ी उंगलियों वाला हाथ अपने हाथ में थाम लिया उसके खुद के हाथ से वह बड़ा था उंगलियां भी लंबी थी देर तक तो तो चान उसका हाथ थामे रही तब बोली तुम लेट चाओ मैं तुम्हे पेड़ पर खिंचने की कोशिश करती हूँ उस समय द्वी शाका पर खड़ी तो तो चान द्वारा यासु की चान को पेड़ की और खिंचते अगर कोई बड़ा देखता तो वह जरूर डर के मारे चीख उटता उसे वे सच में जोखिम उठाते ही दिखाई दे थे पर यासु की चान को तो तो चान पर पूरा भरुसा था और वह खुद भी यासु की चान के लिए भारी खत्रा उठा रही थी अपने नन्हे नन्हे हाथों से वह पूरी ताकत से यासु की चान को खींचने लगी बादल का एक बड़ा टुकड़ा बीच बीच में च्छाया करके उन्हें कड़कती धूप से बचा रहा था काफी मेहनत के बाद दोनों आमने सामने पेड की द्वी शाखा पर थे पसीने से तर्बतर अपने बालों को चेहरे पर से हटाते हुए तो तो चान ने सम्मान से जुक कर कहा मेरे पेड पर तुम्हारा स्वागत है प्रिष्ट संख्या असी यासु की चान डाल के सहरे खड़ा था कुछ जिजगता हुआ वह मुस्कुराया तब उसने पूछा क्या मैं अंदर आ सकता हूँ उस दिन यासु की चान ने दुनिया की एक नई चलक देखी जिसे उसने पहले कभी न देखा था तो ऐसा होता है पेड पर चड़ना यासु की चान ने खुश होते हुए कहा वे बड़ी देर तक पेड़ पर बैठे बैठे इधर उधर की गप्पें लडाते रहे मेरी बहन अमरीका में है उसने बताया है कि वहाँ एक चीज़ होती है टेलिवीशन यासु की चान उमंग से भरा बता रहा था वह कहती है कि जब वह जापान में आ जाएगा तो हम घर बैठे बैठे ही सूमो कुछती देख सकेंगे वह कहती है कि टेलिवीशन एक डिब्बे जैसा होता है तो तो चान उस समय या तो न समझ पाई कि यासु की चान के लिए जो कहीं भी दूर तक चल नहीं सकता था घर बैठे चीजों को देख लेने के क्या अर्थ होंगे वह तो यही ही सोचती रही कि सूमो पहलवान घर में रखे किसी डिब्बे में कैसे समा जाएंगे उनका आकार तो बड़ा होता है पर बात उसे बड़ी लुभावनी लगी उन दिनों टेलिविजन के बारे में कोई नहीं जानता था पहले पहल यासु की चान ने ही तो तो चान को उसके बारे में बताया था पेड मानो गीत का रहे थे और दोनों बेहद खुश थे पार्ट के बारे में तो तो चान विश्व साहित्य की एक अमूल ये निधी है जो मूलता जापानी भाशा में लिखी गई है इसका अनुवाद विश्व की कई भाशाओं में हो चुका है यहाँ एक ऐसी अद्भुत पार्ट शाला और उसमें पढ़ने वाले बच्चों की कहानी है जिन के लिए रेल के डिब्बे कक्षाएं थी गहरी जड़ों वाले पेड पार्ट शाला का गेट शाखा बच्चों के खेलने के कोने इस अनोखे स्कूल के संस्थापक थे शिरी कोबा याशी लेखी का स्वयम इस स्कूल की चात्र थी उन्ही के बच्चमन के अनुभवों पर आधारित है पुष्टक तो तो चान का या अंश अपूर्व अनुभव पुष्ट संख्या 81 प्रश्ण अभ्यास पाठ से प्रश्ण एक यासु की चान को अपने पेड़ पर चड़ाने के लिए तो तो चान ने अथक प्रियास क्यों किया लिखिये प्रश्ण दो दिर्ड निश्चय और अथक परिश्रम से सफलता पाने के बाद तो तो चान और यासु की चान को अपूर्व अनुभव मिला इन दोनों के अपूर्व अनुभव कुछ अलग-अलग थे दोनों में क्या अंतर रहे लिखिये प्रश्ण तीन पाठ को याद करके बताईए कब सूरज का ताप यासु की चान और तोतो चान पर पढ़ रहा था वे दोनों पसीने से तरबतर हो रहे थे और कब बादल का एक टुकड़ा उन्हें चाया दे कर कड़कती धूप से बचाने लगा था आपके अनुसार इस प्रकार पर इस्थिती के बदलने का कारण क्या हो सकता है प्रश्ण चार यासु की चान के लिए पेड़ पर चड़ने का यह डैश अंतिम मौका था इस अधूरे वाक्य को पूरा कीजिये और लिख कर बताईए कि लेखिका ने ऐसा क्यों लिखा होगा पाट से आगे एक तोतो चान ने अपनी योजना को बड़ों से इसलिए छिपा लिया कि उसमें जोखिम था यासु की चान के गिर जाने की संभावना थी फिर भी उसके मन में यासु की चान को पेड़ पर चड़ाने की दिड़ इच्छा थी ऐसी दिड़ इच्छाएं बुध्धी और कठोर परिश्रम से अवश्य पूरी हो जाती है आप किस तरह की सफलता के लिए तीवर इच्छा और बुध्धी का उप्योग कर कठोर परिश्रम करना चाहते हैं दो हम अक्सर बहादुरी के बड़े-बड़े कारनामों के बारे में सुनते रहे हैं लेकिन अपूर्व अनुभव कहानी एक मामूली बहादुरी और जोखिम की ओर हमारा ध्यान खेंचती है यदि आपको अपने आसपास के संसार में कोई रोमांचकारी अनुभव प्राप्त करना हो तो कैसे प्राप्त करेंगे प्रिष्ट संख्या 82 अनुमान और कल्पना एक अपनी मां से जूट बोलते समय तो तो चान की नजरें नीचे क्यों थी दो यासु की चान जैसे शारीरिक चुनोतियों से गुजरने वाले व्यक्तियों के लिए चड़ने उतरने की सुविधाएं हर जगा नहीं होती लेकिन कुछ जगों पर ऐसी सुविधाएं दिखाई देती हैं उन सुविधा वाली जगों की सूची बनाई है बहाशा की बात एक द्वी शाखा शब्द द्वी और शाखा के योग से बना है द्वी का रत है दो और शाखा का रत है डाल द्वी शाखा पेड के तने का वह भाग है जहां से दो मोटी मोटी डालियां एक साथ निकलती है द्वी की भाती आप त्री से बनने वाला शब्द त्री कोन जानते होंगे त्री का अर्थ है तीन इस प्रकार 4, 5, 6, 7, 8, 9 और 10 संख्यावाची संस्कृत शब्द उपयोग में अक्सर आते हैं इन संख्यावाची शब्दों की जानकारी प्राप्त कीजिए और देखिए कि क्या इन शब्दों की ध्वनिया अंग्रेजी संख्या के नामों से कुछ-कुछ मिलती जुलती हैं जैसे हिंदी आठ, संस्कृत अश्ट, अंग्रेजी एट दो, पाट में ठिठ्या कर हसने लगी, पीछे से धकी आने लगी, जैसे वाक्य आये हैं ठिठ्या कर हसने के मतलब का आप अवश्य अनुमान लगा सकते हैं ठी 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 हसना या ठट्ठा मार कर हसना बोल चाल में प्रियोग होता है इन में हसने की ध्वनी के एक खास अंदास को हसी का विशेशन बना दिया गया है साथ ही ठिठ्याना और धकियाना शब्द में आना प्रत्यय का प्रियोग हुआ है इस प्रत्यय से फिल्माना शब्द भी बन जाता है आना प्रत्यय से बनने वाले चार सार्थक शब्द लिखिए अभी आप सुन रहे थे ये पार्ट प्रस्तुती C.I.E.T.